सरकार भले ही कितने दावे करे, लेकिन ये तस्वीरें किसी से छुप नहीं सकती और यथास्थिति भी सारी सच्चाई बयान कर जाती है। आज हम आपको कुछ ऐसी तस्वीरें दिखाने जा रहे हैं जो खास तौर पर गौ प्रेमियों के लिए हैं। इन तस्वीरों को हमारे पत्रकारों ने अपने कैमरे में कैद किया है।
गाय को हम अपनी माँ कहते हैं, लेकिन उसी माँ की देखरेख में हम कितने सफल हैं, यह बात ये तस्वीर बता रही है। आपको बता दें कि झांसी जिले में लगातार हो रही बारिश के चलते जहां जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है, तो वहीं बेजुबान भी उस अलाव का सहारा ले रहे हैं, जो गरीब और बेसहारा लोगों के लिए नगर प्रशासन द्वारा जलवाया जाता है। यानी कि क्या यह कहा जा सकता है कि अब वह गाय जिसे सनातन संस्कृति में माता बताया जाता रहा है, वह अब गरीब और बेसहारा हो गई है। दरअसल गौ भक्त कहे जाने वाले प्रदेश के मुखिया योगी आदित्यनाथ ने गौवंश के लिए गौशालाएं बनवाने का आदेश समूचे प्रदेश में लागू किया था, लेकिन भ्रष्ट अधिकारियों और जनप्रतिनिधियों की कार्यशैली से ना तो किसी गौशाला का संचालन सही तरीके से हो पाया और ना ही गौ माता की देखरेख में किसी ने रुचि दिखाई। दरअसल बदलते समय में इंसान इतना महत्वाकांक्षी हो चुका है कि वह गाय को उस वक्त तक पालता है जब तक वह दूध देती है, इसके बाद उसे खुला छोड़ दिया जाता है, जो कभी किसानों की फसल उजाड़ देती है तो वहां से डंडे खाने के बाद कचरा खाती है, और जब उसे ठंड लगती है तो वह गरीब और बेसहारा इंसानों के लिए जलाए गए अलाव से खुद को बचाकर जिंदा रह पाती है। अलाव तापती गाय की यह तस्वीर मऊ रानीपुर रेलवे स्टेशन के बाहर की है, जो बयां कर रही है विधानसभा में गौशाला के नाम पर हुए भ्रष्टाचार को, क्योंकि यहाँ का कोई भी जनप्रतिनिधि हो, चाहे वह प्रधान से लेकर विधायक ही क्यों ना हो, सभी का ध्यान पूरे पाँच साल तक बालू खनन व कई अवैध कार्यों में रहा है। अगर वह मुख्यमंत्री की सोच पर भी काम कर लेते तो हमारी गौ माता बेसहारा न होती। मऊरानीपुर से Ravi Parihar की रिपोर्ट।